आलोक शर्मा पर समय से पहले करा दिए चुनाव, तैयारी पूरी है। हरियाणा ने आपको दिया है कुछ, पर पूरा नहीं दिया। हरियाणा में संभावनाएं आप तलाश रहे थे, ये बीजेपी ने खेल तो नहीं कर दिया जल्द चुनाव कराकर?
देखिए, बीजेपी बीजेपी और खासतौर पर मोदी जी राजनीतिक परिदृश्य को अपने पक्ष में करने के लिए कोई भी कदम उठा सकते हैं। वो ये भूल जाते हैं कि कल मैंने भाषण में लाल किले की प्राचीर से क्या बोला था और आज क्या हो रहा है, और ये आज से नहीं हो रहा है क्योंकि उनको झूठ बोलने की आदत है। इसीलिए तमाम लोग, बीजेपी के प्रवक्ता भी लोग हैं, स्टूडियो में आकर झूठ बोलते हैं और दूसरों को झूठा बताते हैं। खैर, कल ही मोदी जी ने कुछ कहा, मैं समझ गया था कि अब इसका उल्टा होने वाला है। मोदी जी जो बोलते हैं उसका उल्टा election commission करेगा उनके इशारे पर। election commission आज पूरी तरह से कठपुतली की तरह काम कर रहा है।
नहीं, इसमें बीजेपी का फायदा क्या है?
बीजेपी का फायदा यह है कि हरियाणा में केवल इनको ऐसा लगता है कि छोटा स्टेट है, पूरी ताकत हम झोंक देंगे, जम्मू कश्मीर के साथ कपटी राष्ट्रवाद लाकर हम परोस देंगे लोगों को, और जम्मू दिल्ली या के नज़दीक है, मीडिया का प्रभाव ले लेंगे, तमाम चीज़ें करके हम कहीं जोड़ तोड़ करके सरकार बना देंगे।
पर ये इसका उलट तस्वीर ये भी है, हरियाणा में बीजेपी हार जाती है तो महाराष्ट्र के लिए और बुरे संकेत हो जाएंगे।
होगा ऐसा ही, जम्मू कश्मीर भी हारेंगे, हरियाणा भी हारेंगे।
तो मतलब वो ये जुआ क्यों खेलेंगे, दोनों साथ कर देते।
देखिए जुआ, देखिए मुझे लगता है कि
भाई सुप्रीम कोर्ट ने फरमान दे दिया था, वो सितंबर में बाध्यता थी आपको चुनाव कराने हैं, हरियाणा और महाराष्ट्र साथ करा देते और झारखंड।
देखिए कराना तो अगर नीयत साफ होती तो ऐसा ही कराते, लेकिन जो देश के प्रधानमंत्री बिहार में लोकसभा के चुनाव को सात फेज में कराते हैं एक राज्य में, सेवन फेजेस में, मैं फिर कहूंगा कि वो हमेशा से ऐसा ही करते हैं वो कि सात सात फेज में चुनाव कराते हैं ताकि उनको पूरा भाषण देने का, मुजरा और मंगलसूत्र और भैंस खोल ले जाएंगे, इस तरह के घटिया भाषण देने का पूरा मौका मिले।
वो तो पिछली बार भी हुआ था।
आज election commission कठपुतली की तरह काम कर रहा है। कटना कर्नाटक के चुनाव में election commission से पहले बीजेपी के नेताओं ने डेट्स बता दी थी। आप बाई इलेक्शन यूपी की बात कर रहे हैं, राजस्थान के भी पांच बाई इलेक्शन है, तमाम राज्यों में और भी हैं, वो नहीं बताएंगे, उनके बारे में कोई बात नहीं करेंगे। अब वो कह रहे हैं साहब इलेक्शन कमिश्नर शेरो शायरी करने लगे हैं आजकल। अब वो कह रहे हैं कि साहब सितंबर में जो है वो तो तीज त्यौहार ज़्यादा है और अक्टूबर में कम है। अक्टूबर में तो मेरे ख्याल से दशहरा और दिवाली और सारी चीज़ें अक्टूबर नवंबर में वहीं पे रहेंगी, तो इनको क्या महाराष्ट्र और तमाम चुनावों को दो महीने बाद कर देंगे? क्या तीज त्यौहार देखकर आज election commission डेट कर रहा है? नहीं, मोदी जी के इशारे पर
आपके अंदर असहजता, इतनी गुटबाजी है। शैलजा अपनी पदयात्रा पर निकली हुई है, दीपेंद्र हुड्डा अपनी पर निकले हुए हैं, ताज़ा ताज़ा अभी किरण चौधरी छोड़कर भागी हैं, लंबी एक फेहरिस्त है, सारे Congress के बड़े नेता वो तो बीजेपी का दामन थामते दिखाई दे रहे हैं। डूबती नैया है क्या Congress हरियाणा में?
Congress Congress पार्टी जम्मू कश्मीर में भी अकेले दम पर सरकार बनाएगी और हरियाणा में भी। पिछली बार भी हम इकतीस पर थे, बहुत कम वोट का डिफरेंस रहा था, लगभग दस सीटें ऐसी थी जो हम एक हज़ार वोट से कम से हारे थे और दस ऐसी थी जो दो हज़ार वोट से कम से हारे थे। इस बार पूरी तरह से हमारा एक तरफा वहां पर सरकार आएगी। वन नेशन और वन इलेक्शन की जो बात आपने कही, इस देश के अंदर वन नेशन है, वन फ्रेंड है और वन अडानी है, इसके अलावा वन कुछ नहीं है। मोदी जी को केवल एक व्यक्ति दिखता है, उसके लिए क्या कर सकते हैं?
बात सिर्फ पर हरियाणा की नहीं है। आपने कहा आप अपने दम पर जम्मू कश्मीर में बनाएंगे, मतलब Congress बना रही है या इंडिया, और उस इंडिया में नेशनल कॉन्फ्रेंस और पीडीपी भी हैं, आप साथ मिलकर चुनाव लड़ेंगे या अलग-अलग चुनाव लड़े जाएंगे?
देखिए, उसके ऊपर तो अभी चर्चा होगी।
पांच साल बाद अनुच्छेद 370 के हटने के पांच साल बाद चुनाव हो रहे हैं।
देखिए, दो चीजें हैं यहां पर। पहली चीज, अनुच्छेद 370 नहीं हटा, उसमें दो परिवर्तन किए। उसमें परिवर्तन पहला था कि अब असेंबली की जगह एलजी होंगे, रिप्रेजेंट करेंगे। हमने उसका ऑब्जेक्शन किया कि लोगों की सहमति के बगैर आप एक्शन ले रहे हैं। दूसरा तो उसके अंदर था कि 35 ए से रिलेटेड कि अब वहां पर वो 35 ए का जो 1949 का कानून है वो हट जाएगा। उसको एक जम्मू कश्मीर के डीसी ने अपने ऑर्डर से 15 साल का पूरा कर दिया कि 15 साल जिसका डोमिसाइल है वो जमीन खरीद सकता है। तो वो 370 हट गई, 370 हट गई। ये देश के प्रधानमंत्री लाल किले से लेकर सड़क तक झूठ बोलते हैं।
आम आदमी के हिसाब से वो हट गई।
अब मैं वापस नहीं नहीं, आम आदमी, आम आदमी को बेवकूफ बनाया गया और देश के प्रधानमंत्री ने बेवकूफ बनाया, और कुछ उसमें गलती हमारी भी रही क्या हम उसको प्रॉपर वे में जिस तरह से होना चाहिए था, गुलाम नबी आजाद ने उसको उस तरह से नहीं रखा।
हाँ, हम्म।
मुझे बता दीजिए कि धारा 370 हट गई, हट गई, हट गई। ऑर्डिनेंस कितने लोगों ने पढ़ा है? ABP NEWS के दर्शक देखें, हैकर्स से वो ऑर्डिनेंस हटा रखा है। अगर आप अगस्त 2019 का ऑर्डिनेंस निकालेंगे तो वो ऑर्डिनेंस नहीं आएगा। उसमें लिखा है using the powers of article 370, using the powers of article 370 we are making these two changes. और उसमें से जो मेन चेंज था उसको भी बाद में हटा दिया इन्होंने। आप मुझे बता दीजिए कौन से बीजेपी के नेता ने जमीन खरीदी?
इंडिया साथ लड़ेगा, अलग-अलग लड़ेंगे, सवाल मेरा मूल ये था।
मैं देखिए, मुझे लगता है ये हाईकमांड फैसला लेगा और इंडिया गठबंधन अभी भी एक है, साथ आना चाहेंगे साथ आएंगे, लेकिन अलग भी लड़ेंगे तो Congress अपने दम पर सरकार बनाएगी। लेह लद्दाख में डेवलपमेंट काउंसिल में 22 में से 18 सीटें Congress जीती है और दो केवल बीजेपी और दो एनसी, पीडीपी वहां नहीं लड़ी थी। अब मैं एक मिनट, एक, एक मिनट, अंतिम बात मैं कहना चाहूंगा।
इफ्रा अलग अलग लड़ रहे हैं, साथ साथ लड़ेंगे। हाँ
बीजेपी जिस कपटी राष्ट्रवाद के नाम पर जम्मू कश्मीर का चुनाव लड़ना चाहती है और तमाम जो सी वोटर फी वोटर ये सब चलाएंगे, अब देखना आप हरियाणा में इन्होंने दिखाया था तिरासी सीट आ रही है, ये देशमुख साहब बैठे हुए, तिरासी सीट पिछली बार चुनाव में सी वोटर ने दिखाई थी इसी ABP NEWS पर और आई थी चालीस। ये जो नेक्सस है, ये जो दिखाना बीजेपी के साथ मिलकर, मुझे लगता है ये भी इस बार टूटा है। इस बार इनको पता समझ आई है कि इस तरह से जनता के साथ खिलवाड़ मत कीजिए। वापस आता हूं, जम्मू कश्मीर के अंदर पिछले केवल नहीं नहीं नहीं, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, संदीप भाई, संदीप भाई, पिछले छह महीने के अंदर, छह महीने के अंदर इक्कीस आतंकवादी घटनाएं हुई हैं।
ठीक है भाई, धारा प्रवाही चल पड़े, दूसरे भी बैठे हैं आलोक भाई। हाँ हाँ,
नोटबंदी आ गया तो अब ये खत्म हो जाएगा, अब मोदी जी ने भाषण दे दिया तो ये खत्म हो जाएगा। कॉमन मिनिमम प्रोग्राम पीडीपी के साथ बना तो उसमें पहले पेज पर तीसरा सेंटेंस था कि हम धारा 370 को मजबूत करेंगे। भूल गए, जम्मू कश्मीर की जनता कुछ नहीं भूली है।
इफ्रा को लाइए स्क्रीन पर, क्योंकि आलोक शर्मा रुकने नहीं वाले हैं।
पांच हजार लोगों को जो रोजगार, पांच हजार लोगों को भाई जो रोजगार दिया था, एक अंतिम, अंतिम सेंटेंस, नहीं नहीं मैं केवल प्रभु केवल अंतिम सेंटेंस, पांच हजार लोगों को हमने यो रोजगार दिया था कश्मीरी पंडितों को वैली में।
प्लीज थोड़ा रुक जाइए, अंतिम करके कितना अंतिम होगा?
उसमें से 70 प्रतिशत राहुल भट्ट के बाद सारे वापस आ गए।
थोड़ा चुनावी प्रचार के लिए बचाइए ना। अरे सारा यहीं पर ही उड़ेल देंगे तो प्रचार में क्या बोलेंगे? कुछ तो रोकिए ना प्रचार के लिए।
जैसे ही घड़ी का कांटा दोपहर ढाई पे आए, बबीता जी का दिल सास बहू साजिश के लिए मचल जाए। और ये है इनकी बहू। पूरे दिन ऑफिस की टेंशन हो जाए गॉन जब ये करें अपना फेवरेट शो फ्री टाइम पे ऑन। <laughs> इनकी तरह आप भी देखें अपना फेवरेट शो अपने टाइम पर और डाउनलोड कीजिए एबीपी लाइव ऐप अपने स्मार्ट टीवी पर।
ABP NEWS आपको रखे आगे।